दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम Aaj Ki baat के साथ मैं Urmilesh. और अपने देश में फिर से एक बार चुनाव की धमक शुरू हो गई है। 2023 में यानी पार्लियामेंट का इलेक्शन जो 2024 में होना है, उसके पहले 2023 में नौ राज्यों में विधानसभा के चुनाव होने हैं और इनका शेड्यूल है। बाकायदे ये ये अधिसूचित हैं। अगर आप वेबसाइट देखें इलेक्शन कमीशन की तो ये तय है कि इनके चुनाव किन किन महीनों में संभावित हैं। तारीखें नहीं संभावित हैं, लेकिन तारीखें मेघालय, नगालैंड, त्रिपुरा की आज डिक्लेयर हो गई जब मैं आपसे बात कर रहा हूं। तो यानी जो नौ राज्य हैं जहां पर इलेक्शन होने थे उसमें मेघालय, नगालैंड, त्रिपुरा, इनका मामला क्लियर हो गया। अब बचा कर्नाटक, मिजोरम, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान और तेलंगाना। और जम्मू कश्मीर का जो चुनाव है वो भले ही इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट में आपको नहीं मिलेगा कि वो कब होगा, शेड्यूल में अभी नहीं है, पर हमारी जानकारी में वो कभी भी घोषित हो सकता है। वो 2023 में जरूर हो जाएगा, क्योंकि इससे सरकार बता पाएगी देशवासियों को 2024 से पहले कि उन्होंने 2023 में जम्मू कश्मीर में इलेक्शन करा लिया। तो ये एक बात समझने की है। इन सब चुनावों की रणनीति पर बात करने के लिए अभी भारतीय जनता पार्टी की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक हुई। और दोस्तों आज जब हम आपसे बात कर रहे हैं तो तेलंगाना के खम्माम डिस्ट्रिक्ट में, खम्माम बल्कि मुख्यालय पे एक बहुत बड़ी रैली हो रही है। तेलंगाना राष्ट्र समिति, अब जो भारत, भारत राष्ट्र समिति बन गई है, उसके जो नेता हैं और जो तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर हैं KCR, के चंद्रशेखर राव, उनकी अगुवाई में एक रैली हो रही है। पाँच बजे शाम को शुरू होगी और इस रैली में अभी तक जो जानकारी हमारी है कि वो केरल के मुख्यमंत्री और मार्क्सवादी पार्टी के वरिष्ठ नेता पिनरई विजयन भी उसमें जा रहे हैं, बल्कि वो खम्माम पहुंच गए हैं। इसके अलावा सीपीआई के बड़े नेता महासचिव डी राजा वहां पर मौजूद हैं। उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष Akhilesh Yadav, इसके अलावा दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल और पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत सिंह मान, इतने नेता अभी तक पहुंच चुके हैं। सवाल इस बात का है कि Congress के जो नज़दीकी माने जाने वाले क्षेत्रीय दल हैं, उनकी ओर से अनेक लोगों ने निमंत्रण के बावजूद उसमें अपना कोई नुमाइंदा अभी तक नहीं भेजा है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं विपक्ष में अभी भी खींचतान मची हुई है कि क्या इस चुनाव को हम सब मिलकर लड़ें या अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग दलबंदियां हों, और कुछ मतभेद भी हैं। दोस्तों, ये तो बात हुई क्षेत्रीय दलों की, लेकिन जैसा हमने बताया कि मुख्य विपक्षी पार्टी, मुख्य जो देश की बड़ी पार्टी, सबसे बड़ी पार्टी है, उसने अभी राष्ट्रीय कार्यकारिणी की BJP, और जो मुख्य विपक्षी पार्टी Congress है वो अपने सबसे स्टार नेता Rahul Gandhi की अगुवाई में जो Bharat Jodo Jatra कर रही है, उसका समापन 30 जनवरी को श्रीनगर में हो रहा है। इधर प्रधानमंत्री मोदी ने जो अपनी पार्टी की राष्ट्रीय कार्यकारिणी के पहले दिन दिल्ली में एक संक्षिप्त सा रोड शो करके बता दिया कि वो बिल्कुल पार्टी चुनावी मोड में है। वो पटेल चौक मेट्रो स्टेशन से एनडीएमसी स्थित कार्यकारिणी बैठक के अपने जगह तक गए रोड शो करते हुए। Rahul Gandhi की जो ये यात्रा है वो उनके ऐसा लगता है कि वो यात्रा को ज़्यादा महत्वपूर्ण मान रहे हैं मोबिलाइजेशन के हिसाब से, और इवन वो कहते हैं कि इससे पूरे देश में जो एक नफरत का माहौल है उसको वो तोड़ेंगे और उसको मानते हैं कि उसमें उनको कामयाबी भी मिल रही है। और जबकि पीएम का जहां तक सवाल है, प्रधानमंत्री जी का, वो किसी लंबी यात्रा पर तो नहीं उतरे, लेकिन वो जहां भी जाते हैं रोड शो करते हैं। अभी पिछले दिनों हमने देखा कि उड़ीसा में भी कार्यकारिणी की बैठक थी पिछले समय, और वहां भी उन्होंने रोड शो किया था। रोड शो गुजरात में भी लगातार किया, दिल्ली में भी मैं समझता हूं कि उनका दूसरा रोड शो है जो आ, आ, मैं समझता हूं कि जो कार्यकारिणी है उसमें अगर बात की जाए, हम उसको महत्व के साथ आ, उसको एनालाइज करें इस पर, तो दो बड़े फैसले दिखाई देते हैं BJP की कार्यकारिणी में दोस्तों। और एक पहला जो फैसला है कि नड्डा साहब जून 2024 तक भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष बने रहेंगे। और दूसरा जो फैसला है वो है कि नरेंद्र मोदी ही अगली बार भी भारत के प्रधानमंत्री बनेंगे, यानी भारतीय जनता पार्टी नरेंद्र मोदी को ही अपने प्रधानमंत्री के रूप में पेश करेगी। तो ये दूसरा बड़ा फैसला जो 2024 के चुनाव के मुतल्लिक भारतीय जनता पार्टी ने किया है। और दोस्तों, BJP की बैठक में जो चार मुद्दे उभरे उन पर भी बात करना जरूरी है। पार्टी को एक तो ये रहा कि पार्टी को हर कीमत पर अगले कुछ महीनों में होने वाले विधानसभा के चुनाव में जीतना है और जीतने के लिए सब कुछ करना है, यानी हर संभव कोशिश करनी है। फिर लोकसभा के 2000 चुनाव, 2024 के जो चुनाव हैं उनमें 2019 से भी ज़्यादा बड़ा बहुमत लेकर Modi जी की सरकार बनानी है। स्वयं प्रधानमंत्री मोदी ने पार्टी नेताओं को आगाह किया कि चुनाव अब महज 400 दिन रह गए हैं, इसलिए इसकी तैयारी तेज कर दी जाए।
और दूसरा जो मुद्दा उभरा, मैं समझता हूं कि सबसे इंपॉर्टेंट मामला है, वो ये कि सरकार ने जो उपलब्धियां हासिल की हैं उसे कैसे लोगों तक प्रचारित किया जाए। तो उसके लिए क्या-क्या उपलब्धियां गिनाई गईं। अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण, जिसकी घोषणा 2024 के शुरू में हो जाएगी कि वो अब आ, मंदिर बनकर तैयार है, उसमें लोग जाएं, प्रवेश करें और दर्शन करें। दूसरा है अर्थव्यवस्था के विस्तार जो हुआ है भारतीय जनता पार्टी के हिसाब से, सरकार के हिसाब से, उसकी उपलब्धि को प्रचारित किया जाए। जी ट्वेंटी की मेजबानी अध्यक्षता का जो मसला है उसको भी प्रचारित किया जाए। और भ्रष्टाचार विरोधी जो सरकारी मुहिम है पार्टी, पार्टी ने उसको भी अपनी उपलब्धि के रूप में एक पेश करने का फैसला किया है। अब जैसे सीबीआई, ईडी वगैरह के छापों की भी बात हुई कि इससे भी समाज में एक अच्छा असर गया है पार्टी का और सरकार का, तो इसको भी प्रचारित किया जाए। और तीसरा है कि पसमांदा और बोहरा जो मुसलमान हैं और समाज के हाशिए के जो लोग हैं उनसे लगातार संवाद करना है और उन्हें पार्टी से जोड़ना है। बताया जाता है कि बैठक में पीएम Modi ने तो ये भी कहा कि माइनॉरिटी को लेकर गैर जरूरी बयानबाजी नहीं करनी है। तो क्या माना जाए, इस बयान का क्या मतलब है? क्या प्रधानमंत्री Modi आरएसएस चीफ मोहन भागवत को इसके लिए समझाएंगे या समझा लेंगे, या ये महज एक बयानी खुराक है? कौन नहीं जानता कि स्वयं Modi, योगी और शाह जैसे बड़े पार्टी नेताओं ने भी अतीत में ऐसे न जाने कितने बयान दिए हैं। ऐसे में कोई अपेक्षाकृत जूनियर नेता, चाहे वो कोई भी हो, वो कैसे वो कंट्रोल करेगा या कैसे वो, वो एक बार कहने पर कि कोई इस तरह की बयानबाजी न की जाए और उसको मान जाएगा, क्योंकि फिर बड़े नेता करने लगते हैं बीच-बीच में, हमने हाल के वर्षों में देखा। तो चौथा जो मुद्दा था इस पार्टी की बैठक में दोस्तों, वो ये कि पार्टी ने दावा किया कि भारत के सर्वोत्तम दिन अब आने वाले हैं, यानी अभी तक अच्छे दिन चल रहे थे, अब सर्वोत्तम दिन आने वाले हैं। और 2014 में आपको याद होगा कि इसी पार्टी ने डिक्लेयर किया था कि भारत में अच्छे दिन आने वाले हैं। देश में इस समय जो भाजपा की अगुवाई वाली सरकार है वह politics ऑफ सेचुरेशन और गवर्नेंस ऑफ सेचुरेशन की स्थिति को सिंबलाइज करती है, ये दावा किया गया। ये सब पार्टी द्वारा पारित उस सामाजिक आर्थिक प्रस्ताव में किया गया जिस पर काफी चर्चा के बाद उसको पूरी तरह पारित कर दिया गया ध्वनिमत से। तो दोस्तों, जो विश्व की सबसे नाजुक अर्थव्यवस्थाओं में एक थी कहा गया भारत की अर्थव्यवस्था, उसको Modi सरकार ने विश्व की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था में बदल दिया। ये दोनों टर्म या जुमले politics ऑफ सेचुरेशन और गवर्नेंस ऑफ सेचुरेशन बड़े दिलचस्प हैं। मतलब ये कि वो भारी महंगाई, बेरोजगारी और बेहाली के बावजूद देश को बताएगी कि इस समय भारत सबसे ज़्यादा सुखी, समृद्ध, शांत, सहज और खुशहाल समाज है, खुशहाल मुल्क है। उनके इस अभियान में समूचा टीवी पुरम उसका डंका पीटेगा। जब कभी विपक्षी नेता कहेगा कि भाई ये तो बिल्कुल गलत दावा है, सच तो यह है कि इस समय महँगाई और बेरोजगारी चरम पर है, प्रगति की दौड़ में हम बहुत पीछे हैं। H D I human development index जो यूएनओ बनाता है, उसकी उसकी संस्था बनाती है, वो भारत उसमें 132वें पायदान पर है एक सौ इक्यानवे देशों में। हंगर इंडेक्स में एक सौ बयासी देशों की सूची में 107वें नंबर पर है। प्रेस फ्रीडम में 110 मुल्कों के बीच में 150वें नंबर पर है। तो इन आंकड़ों पर सत्ताधारी दल और जो टीवी वाले कहेंगे कि ये सारे विदेशी लोगों के बने बनाए आंकड़े हैं, इन पर भरोसा जो करेगा वो विदेशी एजेंट होगा या विदेशी प्रोपेगेंडा करने वाला होगा। पर दोस्तों, अभी-अभी हमारी प्रगति, सामाजिक आर्थिक स्थिति और शासकीय नीतियों के प्रभाव पर एक शुद्ध देसी दस्तावेज सामने आया है, जिसकी पूरी दुनिया भर में चर्चा है, और वो है दावोस के विश्व आर्थिक मंच से हाल ही में जारी किया गया एक दस्तावेज जो Oxfam India, ऑक्सफैम की इंडिया शाखा की रिपोर्ट है, जिसका दिलचस्प शीर्षक है survival of the richest, the India story. इस रिपोर्ट की कुछ मोटी-मोटी बातों को हम आपके सामने रख रहे हैं। हालाँकि अखबारों में आपने पढ़ा होगा, हिंदी के अखबारों में कम, अंग्रेजी में कुछ जगह जरूर छपा है ठीक से। वो देश के, अब आप देखिए इसमें कहा क्या गया है, देश के एक फीसदी अमीरों के पास भारत की चालीस दशमलव पांच फीसदी संपत्ति है। देश के पचास फीसदी लोगों के पास राष्ट्रीय संपत्ति का सिर्फ तीन फीसदी हिस्सा है। भारत में अमीरी बेतहाशा बढ़ रही है और गरीबी भी, असमानता भी अपने चरम पर है। एक और बड़ा दिलचस्प आंकड़ा इसमें आया है कि 2020 में अपने यहां अरबपतियों की संख्या 102 थी, अब वो एक हो गई है, यानी दो साल में चौसठ अरबपति बढ़ गए देश में। और देश की जो 70 करोड़ जनता का धन है, जितना उसके पास धन है, तो उससे भी ज्यादा धन देश के सिर्फ 21 पूंजीपतियों के पास है। और कोरोना दौर में दोस्तों अपने देश की जनता जिस तरह बेहाल हुई, अगर आप उसको देखें तो अमीर जो है मालामाल हो गए। अरबपतियों की जो संपत्ति है उसमें 121 फीसदी का इजाफा हुआ। उन्होंने प्रतिदिन 3608 करोड़ कमाए, प्रतिदिन डेली 3608 करोड़ रुपए कमाए, यानी प्रति मिनट 2.5 करोड़ कमाए। क्या आंकड़ा है, क्या कोशिश की गई होगी, कितना शोध इस पर किया गया होगा। रिपोर्ट के मुताबिक भारत के 100 सबसे सबसे जो बड़े अमीर पूंजीपति हैं, उनकी संपत्ति 660 अरब डॉलर हो चुकी है, यानी चौवन लाख बारह हज़ार करोड़। इससे भारत का पूरा बजट डेढ़ साल तक चलाया जा सकता है। सरकार का पिछला बजट उनतालीस लाख चौवालीस हज़ार करोड़ का था। और दोस्तों, जीएसटी कलेक्शन को लेकर भी बड़ा दिलचस्प आंकड़ा सामने आया है, और वो ये कि देश में जीएसटी के कुल कलेक्शन में जो साधारण कमाई करने वाले लोग हैं, आम लोग, उनका हिस्सा 64 परसेंट है, लेकिन सबसे अधिक कमाई करने वाले 10 फ़ीसदी बेहद अमीरों का हिस्सा सिर्फ़ तीन फ़ीसदी है। ऐसे बहुत सारे चौंकाने वाले आंकड़े सामने आए हैं। अभी तक अपनी सरकार ने इन आंकड़ों को गलत या सही, यानी अपनी जो सरकार है उसने ये जो आंकड़े आए हैं Oxfam India के, इनको उन्होंने गलत या सही कुछ नहीं कहा, कम से कम मैंने नहीं देखा। अगर आगे कुछ कहेंगे तो हम आगे भी अपनी बात बोलेंगे आपके सामने। तो ये देखना होगा कि जिस ऑक्सफैम की बात हम कर रहे हैं उसके देसी यानी इंडियन चैप्टर ने, इंडियन शाखा ने ये ये तैयार किया है, वो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन जरूर है। और दोस्तों, ये जो आंकड़े आए हैं वो इंडिया से हैं, इंडियंस के शोध पर आधारित हैं। अगर ऑक्सफैम के आईने में सरकार की उपलब्धियों का आप आकलन करें तो जो सबसे बड़ी बात उभरती है वो ये कि बीते कुछ वर्षों में भारत में असमानता अभूतपूर्व गति से बढ़ी है। और ये बात कोई नई नहीं है। थॉमस पिकेटी अपने टीम के पूरे रिसर्च के बाद ये बात कई बार कह चुके हैं। और मैं समझता हूं कि ये जो असमानता की बढ़ोतरी है वो भारत के संविधान के प्रियम्बल के विरोध में जाने वाली स्थिति है। दोस्तों, कुछ समय की बात है, मैं एक बार साउथ अफ्रीका जाने का मौका मिला एक शासकीय असाइनमेंट पर। हम लोगों को लेखक पत्रकार के तौर पे विश्व हिंदी सम्मेलन में ले जाया गया, निमंत्रित थे। तो वहां क्या देखा हमने कि जोहान्सबर्ग के जिस होटल में हम लोग रुके थे वो बड़ा होटल था और आसपास कई होटल थे, बहुत सारे होटल थे। उन होटलों के बीच में स्काई वॉक, स्काई वॉक से सारे के सारे होटल जुड़े हुए थे, कई कई सारे। तो हमें ये सब देखने को नहीं मिला था पहले, खासकर दिल्ली में। तो हमने पूछा कि भाई ये क्या है? तो लोगों ने बताया कि इसलिए ये बनाए गए हैं कि एक तो कनेक्ट रहे सबका, कई होटल आपस में कनेक्ट रहें, और दूसरी बात कि नीचे जो जाएंगे लोग एक होटल से दूसरे होटल, या मान लीजिए एक जगह नहीं है तो दूसरी जगह जाएंगे, तो ये भी डर रहता है लोगों को कि उनका सामान छीन न लिया जाए या कोई ऐसी दिक्कत न हो जाए, क्योंकि बहुत सारा क्राइम हो रहा है इस समय और आर्थिक असमानता इतनी ज़्यादा है, लोग इतनी परेशानी में हैं कि जोहान्सबर्ग के कुछ एक इलाकों में, खासकर जो इस तरह के इलाके हैं या इवन डाउनटाउन में भी बहुत सारे लोगों के साथ जो बाहर से जाते हैं, उनके साथ तरह तरह की बातें हो जाती हैं। तो इसलिए इन चीज़ों से बचाने के लिए ऐसा किया जा रहा है। दोस्तों, हम नेल्सन मंडेला के उस महान देश को सैल्यूट करते हैं, लेकिन आप देखिए कि आर्थिक नीतियां जिस तरह की हुई, बनी, और उन पर चूंकि स्टेट का नियंत्रण नहीं रहा, बड़े कारपोरेट कंपनियों का नियंत्रण रहा, देश और विदेश की, विदेश की ज़्यादा, इसका परिणाम क्या हुआ, इसका नतीजा ये हुआ कि आज़ाद मुल्क तो हो गया, नस्लवाद पर भी एक एक सीमा तक कंट्रोल भी कर लिया गया, लेकिन नेल्सन मंडेला का सपना नहीं पूरा हुआ। और वो ये कि वो विश्व के उन देशों में शुमार है जहां असमानता काफ़ी है। और भी दुनिया के कने अनेक देश हैं, लेकिन चूंकि उस देश को मैंने देखा कि एक तरफ सेवन स्टार, सात सितारा होटल, पांच सितारा होटल, गगनचुंबी और उनके साथ स्काई वॉक लगा हुआ है, बड़े बड़े मॉल हैं, प्रगति की एक चकाचौंध में, लेकिन गरीबी, बेहाली, बेरोजगारी भी उसी तरह से बढ़ रही है। तो हमारा ये सवाल है कि क्या हम भारत को वैसी ही प्रगति दे रहे हैं, वैसी ही खुशहाली दे रहे हैं, क्या वैसा ही विकास का हम मॉडल भारत में भी पेश करने जा रहे हैं कि समानता तो आ नहीं रही है, वास्तविक खुशहाली नहीं आ रही है, वास्तविक समृद्धि नहीं आ रही है, लेकिन असमानता बेतहाशा बढ़ रही है। अब देखिए आप, गंगा नदी में सरकार ने एक गंगा विलास क्रूज उतारा है। ये वाराणसी से चलकर असम के डिब्रूगढ़ तक चलेगा। ऐसे क्रूज दुनिया के विकसित देशों में बड़े पैमाने पर चलते रहते हैं। सैलानियों के लिए देशाटन का वो एक जरिया होता है, लेकिन अपने यहाँ वह लोगों के देखने की चीज बन गया है, यानी तमाशा। लाखों में इसका किराया है। आम मध्यवर्गीय, आप गरीबों की बात छोड़िए, निम्न मध्य वर्ग की छोड़िए, आम जो मध्यवर्गीय है, मिडिल क्लास सैलानी भारत का है, वो भी इस पर कैसे जाएगा जब लाखों में इसका किराया है। तो 50 टूरिस्ट जो स्पॉट हैं उनको कवर करते हुए क्रूज कुल 3200 किलोमीटर का सफर तय करेगा। अभी यह अपनी पहली यात्रा पर है और पता चला है कि जिन जिन इलाकों से यह गुजर रहा है वहां के गांव के लोग, शहर के लोग, कस्बे के लोग, आम लोग, एक उनकी उत्सुक भीड़ जो है वो किसी तमाशे की तरह गंगा के किनारे खड़ी होकर इस क्रूज को देख रही है। बेहद धनवान अमीरों को लेकर चल रहे क्रूज को वह आम भारतीय जो रोजाना अपने सफर के लिए रेलगाड़ी, सरकारी बस, नौका या स्टीमर की भारी किल्लत महसूस करता है, इसे ये किसी तमाशा की तरह लग रहा है और वो टुकुर टुकुर देखता ही रहे रहता है कि ये कैसा विकास है। वाह, कुछ लोगों के लिए विकास और हमारे लिए साधारण चीज़ें भी नहीं, लेकिन तमाशा तो है। लोग उसमें जैसे टेलीविज़न के पर्दे पर बहुत सारी चीज़ें देख करके लोग तमाशा में मस्त रहते हैं, वैसे ही ये क्रूज भी बन गया है, खासकर पूर्वी उत्तर प्रदेश में, बिहार में। तो ये एक एक क्रूज का जो ये हमारे देश में आज जो विकास का जैसा फार्मूला अपनाया जा रहा है, गंगा विलास क्रूज, उसका एक सटीक रूपक नजर आता है। तो दोस्तों आज इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।